Hi everyone, welcome back to my channel. और मेरे चैनल का नाम है Varsha beauty care. दुआ करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ Summer party makeup look को। इस makeup look की खास बात यह है दोस्तों कि मैंने कुछ नया ट्राई किया है जो कि मैं आप लोगों के साथ शेयर करने के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थी। तो चलिए फ्रेंड्स देख लेते हैं और एंड में मैं आपके साथ कुछ हेयर स्टाइल भी शेयर करूँगी जो कि समर्स के लिए बहुत ही ज़्यादा बेस्ट है। तो चलिए फ्रेंड्स देख लेते हैं कि मैंने इस makeup look को कैसे किया है। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ फ्रेंड वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। और हाँ फ्रेंड्स, इस makeup look को आप किसी भी पार्टी में, वेडिंग फंक्शन में या किसी भी पूजा के कार्यक्रम में भी कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं मैंने इस लुक को कैसे किया है। यहाँ पर मैं सबसे पहले लगा रही हूँ फेस प्राइमर। huda beauty का फेस प्राइमर इस्तेमाल करूँगी मैं आज। प्राइमर भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है आपके makeup को लॉन्ग लास्टिंग बनाने के लिए, तो इसलिए प्राइमर का इस्तेमाल ज़रूर करें। तो हाँ फ्रेंड्स, आप देख सकते हो ये है मेरे हाथ में वेट एंड वाइल्ड का फाउंडेशन और लैक्मे का फाउंडेशन। तो इन दोनों फाउंडेशन को मिक्स कर कर जब मैंने अप्लाई किया तो बहुत अच्छा एक फाउंडेशन आपका तैयार हो जाता है, मैट फाउंडेशन बन जाता है ये आपका। और गाइज इसे प्लीज़ ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा। तो इस तरीके से भी आप घर पर ही मैट फाउंडेशन बना सकते हैं, दो फाउंडेशन को मिक्स कर कर, और जो कि फुल कवरेज देते हैं आपके फेस पर। तो इसे मैं एक फ्लफ़ी ब्रश की हेल्प से अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हो। अगर आपको लगता है कि ये ब्लेंड होने में थोड़ी सी परेशानी आ रही है तो आप इसे ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से भी ब्लेंड कर सकते हो, जो कि बहुत ही ईजिली ब्लेंड हो जाएगा। अब मैं यहाँ पर लगा रही हूँ मैक का कंसीलर। कंसीलर भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है आपके डार्क सर्कल्स और पिगमेंटेशन को हाइड करने के लिए, तो इसलिए कंसीलर को अप्लाई करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो इसे मैं एक फ्लैट फाउंडेशन ब्रश की हेल्प से अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी और कंसीलर को अच्छे से ब्लेंड कीजिएगा ताकि आपकी आईज़ पर कोई भी क्रीज लाइन ना बने। तो ये देखिए मैंने इसे अच्छे से ब्लेंड कर लिया है। नेक्स्ट मैं यहाँ पर लगा रही हूँ पर्पल का कॉम्पैक्ट पाउडर। अपने फाउंडेशन को भी अच्छे से सेट कर लूँगी और कंसीलर को भी। अगर आपकी ऑयली स्किन है तो आप फाउंडेशन अच्छे से अप्लाई कर सकते हैं, मतलब थोड़ा सा ज़्यादा भी लगा लेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर आपकी dry skin है तो ज़्यादा कॉम्पैक्ट पाउडर को इस्तेमाल ना करें। इसके बाद मैं यहाँ पर लगा रही हूँ स्विस ब्यूटी का आईब्रो पाउडर। उससे पहले मैं स्पूली की हेल्प से अपने आईब्रोज़ को सेट कर लूँगी इस तरीके से। और अब मैं इसे स्विस ब्यूटी के आईब्रो पाउडर की हेल्प से फिल कर लूँगी इस तरीके से। और ये ब्रश भी बहुत अच्छे से आईब्रोज़ को फिल करता है, बहुत ही अच्छा ब्रश है ये। इसके बाद मैं ले रही हूँ हिलेरी रोहुडा के आई शेडो पैलेट से ये डार्क पिंक कलर का शेड लूँगी और इसे मैं अपनी क्रीज लाइन पर प्लेस करते हुए अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। और जैसा कि आपको अगर चाहिए फ्रेंड्स कि आपका आई शेडो भी काफ़ी देर तक टिका रहे आपकी आईज़ पर और पसीने से ना बहे, तो आप इसी तरीके से आई शेडो का अप्लाई कीजिएगा, बहुत देर तक टिका रहेगा आपकी आईज़ पर। तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ किस ब्यूटी की लिक्विड लिपस्टिक, जो कि मेरी ड्रेस के साथ बहुत अच्छे से मैच जा रही है। आपके पास भी कोई भी अदर लिक्विड लिपस्टिक है तो इस तरीके से आप आई शेडो के रूप में उसे लगा सकते हो, जैसे कि मैं यहाँ पर लगा रही हूँ फ्रेंड्स। सेम एप्लीकेटर की हेल्प से ही मैंने इसे लगाया है और अब मैं एक ब्लेंडिंग ब्रश लूँगी और इस तरीके से इसे ब्लेंड कर लूँगी।
और अब मैं सेम हिलेरी रूडा के आई शेडो पैलेट से, जो कि कलर मैंने क्रीज लाइन पर लगाया था, और वही कलर से मैं इसे एक बार और अच्छे से लिपस्टिक पर लगाकर ब्लेंड कर लूँगी, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हो, ताकि आपको ये ना लगे कि आपने हैवी सा कुछ लगाया या चिपचिपा सा आपको अगर लग रही है लिपस्टिक, तो वैसे तो ये नहीं लगती है, लेकिन अगर आपको ऐसा फील हो रहा है तो इस तरीके से आप सेम आई शेडो लीजिए और इस तरीके से उसे ब्लेंड कर लीजिए, अच्छे से लगा लीजिए। अब मैं यहाँ पर ले रही हूँ स्मॉल फ्लैट ब्रश और इस पर मैंने makeup फिक्सर को स्प्रे कर लिया है। नेक्स्ट मैं यहाँ पर Mars shimmer eye shadow palette ले रही हूँ और इसमें से मैं ये गोल्डन कलर का शेड लूँगी और अपनी सेंटर आईलिड पर अच्छे से अप्लाई कर लूँगी, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हो। इससे बहुत अच्छा कलर आता है। कोई भी अगर आप शिमर आई शेडो लगा रहे हैं ना, तो इस तरीके से उस पर makeup फिक्सर को स्प्रे कर लीजिएगा, इस बहुत अच्छा पिगमेंटेशन आता है आई शेडो का। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हो, तो मैंने सेंटर आईलिड पर ही गोल्डन कलर का शेड अप्लाई किया है। नेक्स्ट मैं सेम ब्रश से उसे मैंने क्लीन कर लिया है गाइस। अब मैं gel eyeliner apply कर रही हूँ यहाँ पर। मैं एक्चुअली कुछ नया ट्राई करना चाहती थी, मैं देखना चाहती थी कि इस ब्रश की हेल्प से भी आप आईलाइनर को अच्छे से ड्रॉ कर सकते हो या नहीं, लेकिन बहुत अच्छे से ड्रॉ किया है वाकई इसने, आप देख सकते हो। मुझे बहुत अच्छा रिजल्ट मिला है, मतलब आप ये कह सकते हो गाइस, मैंने इसकी हेल्प से आईलाइनर को फर्स्ट टाइम लगाया है और विंग्ड आईलाइनर बहुत अच्छे से बनाया है इससे। मैंने बहुत ही स्मॉल सा विंग बनाया है, आप चाहें तो थोड़ा बड़ा विंग अगर आपको पसंद है तो वो भी लगा सकते हो। सो ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत अच्छे से अप्लाई हुआ है इसे gel eyeliner. आप भी ये आजमा सकते हो, जो भी मैंने आज आपको टिप्स एंड ट्रिक्स बताए हैं इस वीडियो में। तो ये देखिए मैंने आईलाइनर लगा लिया है, ब्रश इस इस टाइप का था जैसा कि आपने देखा है। अब मैं यहाँ पर लगा रही हूँ मेबलिन का मस्कारा। और अब मैं यहाँ पर सेम आई शेडो जो मैंने क्रीज लाइन पर लगाया था तो उसे मैं लोअर लैश लाइन पर भी लगा लूँगी पेंसिल ब्रश की हेल्प से, थोड़ा सा ब्लेंड करते हुए लगाऊंगी इसे। बहुत ही केयरफुली लगाइएगा इस इस तरीके से अगर आप आई शेडो लगाते हैं तो बहुत ही केयरफुली लगाइएगा, क्योंकि इससे क्या होता है, कभी कभी जब हम जल्दबाजी में ये काम करते हैं तो कुछ पार्टिकल्स आई शेडो के आँख में जाने का डर रहता है, तो इसलिए मैं आपको यहाँ पर बता रही हूँ। तो बहुत ही केयरफुली कीजिएगा इस स्टेप को। और कुछ दिनों से पता नहीं क्या हो रहा है फ्रेंड्स, जब भी मैं makeup look करने लगती हूँ ना तो मैं हमेशा काजल लगाना भूल जाती हूँ, तो उसके लिए I am sorry, पता नहीं मुझे क्या हो जाता है, मतलब मैं भूल ही जाती हूँ काजल लगाना। और इसमें भी मैं आज एंड में ही काजल लगाने वाली हूँ, ये मैंने एक्चुअली बाद में नोटिस किया था। तो अब मैं अपने फेस को कंटोर कर रही हूँ यहाँ पर, और इसे मैं ओवल ब्रश की हेल्प से ब्लेंड कर लूँगी। बहुत अच्छी कंटोरिंग होती है जब आप ओवल ब्रश की हेल्प से करते हैं, तो बहुत अच्छी कंटोरिंग करता है ये। और इसका रिव्यू भी गाइज मैंने अपने चैनल पर ऑलरेडी शेयर किया हुआ है, तो प्लीज़ एक बार चेक ज़रूर कर लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मेरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी videos की, तो आप चेक कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पर लगा रही हूँ मेबलिन का काजल, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि मैं भूल गई थी तो मैंने एंड में लगाया अभी।
नेक्स्ट मैं यहाँ पर लगा रही हूँ स्विस ब्यूटी के ब्लश पैलेट से ब्लश। नेक्स्ट मैं हाइलाइटर लगा लूँगी सेम पैलेट से। और गाइज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा फ्रेंड्स, आपके लिए इतनी मेहनत करते हैं तो प्लीज़ यार लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। लाइक में बहुत कंजूसी करते हो आप। इस तरीके से गाइज़ अगर आप makeup करते हैं तो पाँच से छः घंटे तक आपका ये makeup जो है वो टिका रहेगा समर्स में भी। प्लीज़ ज़रूर ट्राई कीजिएगा इन टिप्स एंड ट्रिक्स को और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरे आज का ये makeup look और टिप्स एंड ट्रिक्स कैसा लगा। और फ्रेंड्स यहाँ पर अब मैं लगा रही हूँ लिप लाइनर। ये ली की लिप लाइनर है, बहुत ज़्यादा अच्छी लाइनर है गाइस। और अब मैं यहाँ पर किस ब्यूटी की ही लिक्विड लिपस्टिक लगा रही हूँ जो कि मैंने आईज़ के ऊपर अप्लाई की थी, तो वही सेम शेड है ये। काफ़ी अच्छी लिपस्टिक है गाइस और thank you so much friends, आपने इन लिपस्टिक के रिव्यूज़ को बहुत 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 ज़्यादा पसंद किया था। बहुत अच्छे व्यूज़ आए थे मेरे उस वीडियोस पर। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूँगी सभी वीडियोज़ का, तो आप एक बार चेक ज़रूर कर लीजिएगा। अब मैं आपको हेयर स्टाइल के बारे में बताने जा रही हूँ फ्रेंड्स। तो ये जो आप एसेसरीज़ देख रहे हैं ये मैंने लोकल मार्केट से ही परचेज़ की थी। तो यहाँ पर मैं सामने के कुछ हेयर्स लूँगी जो कि मैंने उस दिन कट किए थे, तो वही सेक्शन लिया है मैंने। उसे ट्विस्ट करते हुए आप पिनअप कर लीजिए बालों को। मैंने पिनअप नहीं किया है क्योंकि मेरे बालों में पिन्स जो है वो टिकती नहीं है, बहुत ही silky बाल हैं तो इसलिए नहीं टिकती है। इसलिए अब मैंने इसे थोड़ा सा ट्विस्ट कर कर इस तरीके से इन एसेसरीज़ को अप्लाई कर लिया है। जब आप पिनअप करेंगे ना गाइस तो बहुत ही अच्छा लुक आएगा। तो इस तरीके से भी आप कर सकते हो, बहुत ही मिनटों में बन जाता है ये लुक, आप देख सकते हो। और मेरे हेयर्स में ना पता नहीं फ्रेंड्स क्या चक्कर है कि कोई भी एसेसरीज़ ज़्यादा देर तक नहीं टिकती है क्योंकि बाल बहुत ज़्यादा पतले हैं। मैंने आपको यहाँ पर एक जस्ट एक आइडिया दिया है कि इस तरीके से आप हेयर स्टाइल को बना सकते हैं। अब मैं दूसरी साइड के भी थोड़े से बालों का सेक्शन लूँगी और इस तरीके से ट्विस्ट करते हुए वहाँ पर ये एसेसरीज़ अप्लाई कर लूँगी, जैसा कि आप देख सकते हो। तो ये है मेरा फर्स्ट लुक। एसेसरीज़ वगैरह और ज्वेलरी आप अपने अकॉर्डिंगली भी पहन सकते हो फ्रेंड्स। जो मेरे पास थी वो मैंने वही पहनी है। तो फर्स्ट हेयर स्टाइल और फर्स्ट लुक मेरा ये है, आप देख सकते हो। और हाँ फ्रेंड्स, ये मैंने इयरिंग्स न्यू परचेज़ किए हैं, तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना आपको कैसे लगे। और सेकंड हेयर स्टाइल मैं आपको बता देती हूँ कैसे बनाना है। आपने फर्स्ट हेयर स्टाइल को बनाए रखना है, उसी में आपने पीछे के बालों को लेना है और इस तरीके से बन बना लीजिए, रबड़ बैंड लगा लीजिए बन में। और इस तरीके से आप देख सकते हो मेरे हाथ में है ये विग, मैंने लोकल मार्केट से ही परचेज़ की थी फ्रेंड्स। तो मैंने इस विग को इस तरीके से लगा लिया है। ये बन विग थी जैसे कि बन में लगाते हैं, तो बहुत ही अच्छी लगी थी मुझे ये, इसलिए मैंने इसे परचेज़ किया। तो इस तरीके से मैंने इसे बन बना लिया है, पीछे के बालों को पहले बन बनाया, उसके बाद मैंने इस विग को लगा लिया है, जो कि बहुत ही ज़्यादा क्यूट लगा था मुझे ये हेयर स्टाइल। आप कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों कि आपको मेरा ये हेयर स्टाइल कैसा लगा। आशा करती हूँ दोस्तों कि आपको मेरा आज का ये makeup look पसंद आया होगा और हेयर स्टाइल भी पसंद आया होगा। और पसंद आए तो प्लीज़ फ्रेंड मेरी इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको कैसा लगा। और फ्रेंड्स आप मुझे फॉलो कर सकते हैं फेसबुक, इंस्टाग्राम और टिकटॉक पर भी। मैं आपसे मिलती हूँ और भी अमेजिंग सी वीडियोज़ के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, love you all.